हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में इस बार एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Diploma में दे रहे हैं इस बार, इस वीडियो में किस तरीके से एंट्रेंस का प्रिपरेशन करना है। लास्ट के अभी आपके पास देखा जाए तो मैक्सिमम ट्वेंटी डेज बचे बचे वरना उससे कम ही अभी है। कैसे अब आपको इस टाइम में तैयारी करना है, क्या फोकस करना है, किन चीज़ों पर ध्यान देना है, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, हालांकि अभी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि sixty seven, sixty seven, sixty six question पूछे जाएंगे, इसमें निगेटिव मार्किंग भी रहेगा और आपको थ्री आवर्स का टाइम मिलेगा। लेकिन ऐसा लग रहा है इस बार यानी दो हज़ार बाईस में जो एग्जाम हो रहा है इसमें बदलाव आने वाले हैं। क्या बदलाव आएंगे इसमें? जो बेसिकली जो है आपका क्वेश्चन जो रहेगा वो हंड्रेड रहेगा, क्योंकि टू आवर का पेपर में ऑब्वियसली हंड्रेड क्वेश्चन ही रह पाएंगे। वरना ये कि अभी कंफर्म नहीं हो पाया है कि क्या आपके थ्री आवर्स का पेपर होंगे या क्वेश्चन जितना बताया जा रहा है टू हंड्रेड बताया जा रहा है टू हंड्रेड ही रहेंगे या हंड्रेड क्वेश्चन हो जाएंगे। इसको लेकर थोड़ा सा सस्पेंस है। बट ये कि आपको तो सिंपली तैयारी करना है भाई, या तो हंड्रेड क्वेश्चन पूछ दे या टू हंड्रेड क्वेश्चन पूछ दे। वैसे भी पढ़ना होगा, टू हंड्रेड के लिए भी पढ़ना होगा, हंड्रेड के लिए भी पढ़ना होगा। बस ये कि टू हंड्रेड में जो कट ऑफ होता था वो हंड्रेड प्लस चला जाता था, तो अगर हंड्रेड का होगा तो उसमें भी मान के चलिए कि सेवेंटी प्लस ही रहेंगे मिनिमम। चलिए अब हम बात करते हैं किस तरीके से तैयारी करना है। देखिए, एंट्रेंस अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो दो तीन चीज़ें जो मैटर करेंगे, मतलब किसी भी एंट्रेंस को प्रिपरेशन कर रहे हैं और अगर उसको क्रैक करना चाहते हैं तो दो तीन चीज़ें जो मैटर करते हैं। सबसे पहले आप क्या करिए, सिलेबस देख लीजिए। अब जैसे ये सिलेबस, इसको आप डाउनलोड कर लेंगे। दूसरा, इस ये अगर सिलेबस चाहिए तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram का लिंक है, मैं वहाँ डाल दूंगा। दूसरा ये कि question paper बहुत ज़रूरी है। question paper तीन से चार सालों का पेपर एसेस करिए। तीन साल ही सफिशिएंट होगा Jamia के Diploma के लिए, तीन साल के लिए सफिशिएंट होगा, यानी कि two thousand nineteen, twenty, twenty one. क्योंकि एट उससे पहले अगर जाएंगे तो Jamia का पैटर्न कुछ और था, मतलब एक क्वेश्चन का पैटर्न कुछ और था, लेकिन एटीन के बाद से या नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन से पेपर का पैटर्न बदल चुका है। तो ऐसे मैं सिंपल यही रिकमेंड करूँगा कि आप नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन का पेपर को सोल्व कर लीजिए, that could be sufficient. अब आते हैं अगेन पॉइंट पे। चलिए, आपके पास अब यहाँ पे सिलेबस भी हो गए, question paper भी हो गए। सबसे पहले क्या करिए, एक बार सिलेबस को ढंग से देख लीजिए। ऑब्वियसली इनके सारे टॉपिक्स आपके माइंड में नहीं होंगे, लेकिन आपको इन सारे टॉपिक्स अगर नहीं भी पढ़ते हैं, लेकिन अगर question paper आप सोल्व कर ले रहे हैं, इसका मतलब है कि आपके पास नॉलेज है। मगर आप एक अगर थ्रूली आपसे पूछेगा सर कि ये तो इतने सारे सिलेबस मुझे इसमें समझ नहीं आ रहा है, आप क्या कर लो, एटलीस्ट मिनिमम नाइन टेन को दबा के पढ़ लो, जितना बेस्ट से बेस्ट तरीके से नाइन टेन को दबा के पढ़ लो, सिलेक्शन फिक्स है नाइन टेन को ही एटलीस्ट। क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे टॉपिक है जो इलेवन ट्वेल्व से मैच कर रहा होता है, तो इसीलिए बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर इसमें जो सिलेबस है वो कैसे कर पाएंगे, इसमें तो सिलेबस मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बट ऐसा नहीं कि पूरा नहीं समझ में आ रहा है, कुछ कुछ ऐसे टॉपिक, मतलब इसमें से अगर आप देखेंगे तो फिफ्टी परसेंट ऐसा टॉपिक है जो आपका नाइन टेन से मिलता जुलता है, और बाकी कुछ ऐसे टॉपिक है जो आपको हायर स्टडीज़ में यानी इलेवन ट्वेल्व में आपको इलेवन ट्वेल्व से मैच कर रहे होते हैं। तो ऐसे में ये कि क्योंकि होता ये था ना कि Jamia का इससे पहले जो स्टैंडर्ड था वो इलेवन ट्वेल्व बेस ही था, ये तो टू थाउजेंड नाइनटीन से बदल गया है। मगर सबसे पहले क्या करना है, क्योंकि आप सिलेबस से तो आपको समझ में नहीं आएगा, ऐसा लगेगा कि भाई ये तो question paper बहुत ज़्यादा टफ पूछ रहा है, तो ऐसे में आप कुछ नहीं करिए, सबसे पहले क्या करिए, question paper को ही सोल्व कर दीजिए। अच्छा, अगर आप question paper में अगर बाय the way two hundred का टू हंड्रेड क्वेश्चन मतलब टू हंड्रेड मार्क्स का है, तो अगर आप हंड्रेड प्लस स्कोर कर दे, इसका मतलब है कि आप सेफ जोन में और आप सिलेक्शन आपका फिक्स है। अगर हंड्रेड प्लस सेलेक्ट सोल्व कर दे रहे हैं नाइन टेन पढ़ने के बाद के हिसाब से अगर आप हंड्रेड प्लस स्कोर कर दे रहे हैं, इसका मतलब आपका सिलेक्शन फिक्स है। तो ऐसे में अब यह है कि अब इस सिचुएशन में क्या करें, सबसे पहले आपको क्या करना है, question paper को सोल्व कर देना है। जहाँ तक हो सके तीन साल मिनिमम आपको करना ही करना है, सोल्व कर दीजिए। और हालांकि मैंने उस पर वीडियो बनाया है, वो देख लीजिएगा उस question paper पे। दूसरा ये कि सिलेबस को टॉपिक वाइज, जैसे कि डिस्टेंस एंड डिस्टेंस क्लास नाइन का चैप्टर है, स्केलर एंड वेक्टर भी नाइन का ही चैप्टर है, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन वेक्टर जो है ये इलेवन का चैप्टर, लेकिन थोड़ा बहुत आप देख सकते हैं बहुत बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। इसके अलावा हो गया देखा जाए तो यहाँ पे speed, velocity, uniform, non uniform, circular motion, mass, weight, momentum, impulse, law of motion, conservation momentum, work, power, energy, conservation energy, characteristics of sounds, longitudinal, ये सारा देखा जाए सिलेबस तो नाइन्थ का है। इसके अलावा इसमें से ज़्यादातर टॉपिक है वो जो टेंथ का है, तो इसमें कुछ ही ऐसे टॉपिक हो जो इलेवन टू इलेवन ट्वेल्व का है, बाकी ऑलमोस्ट ज़्यादातर जो टॉपिक है वो नाइन टेंथ का है, लेकिन आप रिलेट करेंगे समझेंगे तब। तो चलिए अब हम मान लेते हैं कि आप सिलेबस समझ गए हैं या सिलेबस को आप रिलेट कर रहे हैं कि नहीं भाई ये नाइन टेन का ही सिलेबस है, थोड़ा सा एडेड है, थोड़ा सा हाई ऑर्डर है, इलेवन से भी है, लेकिन अब वैसे भी तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से पूछ रहे हैं तो आप उसको अच्छे से दबा के पढ़ लीजिए, थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ लीजिए, क्या प्रॉब्लम है। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो थोड़ा सा तो एक्स्ट्रा करना ही पड़ेगा, बड़ा सिंपल। अब इस पर मत चले जाइए कि सर ये तो सिलेबस 2021 का है, बिल्कुल भी मत जाइए, वरना आप बेकार के वो बोलते हैं ना झांसे में रहिएगा। बेहतर है कि आप 2022 की इसको मानकर चलिए और 2022 में भी यही सिलेबस यही है और इसी के हिसाब से आपका question paper भी आएगा। चलिए अब हम सवाल होता है कि तैयारी कैसे करें। देखिए सबसे पहले अगर हम बुक लिस्ट की बात करें तो मैं तीन चार तरीके का सजेस्ट करूँगा। एक तो सबसे पहले एन सी ई आर टी जो नाइन टेन का है वो प्रेफर कर लीजिए, मतलब साइंस और मैथ। दूसरा जैसे अब जो बिहार बोर्ड के स्टूडेंट्स होते हैं उनका भारतीय वन बुक चलता है, उसको प्रीफर कर सकते हैं, लेकिन इंग्लिश मीडियम को प्रीफर, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन इंग्लिश पूछता है तो इंग्लिश मीडियम प्रीफर करिए। इसका मतलब ये कि जो स्टूडेंट, जिस स्टूडेंट्स में एस एन का बुक है या कोई और भी पब्लिकेशन का बुक है, वो बुक को प्रीफर करें। वो उससे क्या होगा कि आपके कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर, जैसे एन सी ई आर टी से कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता है जल्दी, तो बेहतर है कि कोई भी हेल्प बुक लीजिए, उससे कॉन्सेप्ट पहले क्लियर करिए। ये दो हो गया। तीसरी चीज़ ये कि अगर आपके पास गाइड है, कोई भी गाइड हो सकता है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर है तो गाइड का जितना भी एमसीक्यू है जिस भी चैप्टर का वो सारे सोल्व कर लीजिए, सारा उसको लगा लीजिए, सारा सोल्व कर लीजिए। तीसरा गाइड हो गया। फोर्थ ये करना है कि आपको फोर्थ यहाँ पे ये करना है कि आपको जैसे मान लीजिए जैसे आपने पढ़ा क्या लॉज ऑफ मोशन पढ़ा, तो या फिर बड़ा सिंपल क्लास टेन का जो फर्स्ट चैप्टर है वो केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन है। आप क्या करिए, chemical reaction and equation search करिए, chemical reaction and equation supportive material search करेंगे और उसके बाद उससे जो भी मटेरियल आएगा, पीडीएफ आएगा, उसको एक बार रीड कर लेंगे, एक बार देख लेंगे, हाँ भाई सपोर्टिव मटेरियल में क्या है, सपोर्टिव मटेरियल क्या, सपोर्टिव मटेरियल सर्च करेंगे चैप्टर वाइज, मतलब चैप्टर वाइज सपोर्टिव मटेरियल के जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिलता है वहाँ से एसेस करिए, थोड़ा सा रिवाइज करिए। पहला ये हो गया। दूसरा, क्योंकि अब आपके पास आ, मतलब ट्वेंटी डेज़ के आसपास टाइम है, ये मान लेते हैं कि एटीन डेज़ ही है। एडमिट कार्ड की बात करें तो वन वीक पहले आएंगे और मान लीजिए कि फर्स्ट जून के आसपास में एडमिट कार्ड आ जाएंगे। चलिए अब हम बात करते हैं कि आ, मतलब इसके बाद आप क्या करना है, हर चैप्टर का एक तो आपके पास जो गाइड है उसका एमसीक्यू लगाइए, अगर कोई बुक है एमसीक्यू टाइप का उसको लगाइए। अभी के टाइम में जितना ज़्यादा से ज़्यादा आपको एमसीक्यू लगाना है और इक्वल वेटेज देना है। मतलब अगर आपका फिजिक्स केमिस्ट्री अच्छा है तो उसके बेस पे भी आप सिलेक्शन ले सकते हैं। मतलब अगर मान लीजिए आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बहुत अच्छा है तो आप उस बेस पे भी सिलेक्शन ले सकते हैं। तो अब इसमें मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा यहाँ पे कि आपके पास क्या करना है, एमसीक्यू लगाना है। एमसीक्यू पर डे हंड्रेड से लेकर के टू हंड्रेड के बीच में आपको एमसीक्यू लगाना ही लगाना है। अब उसमें फिजिक्स भी रहेगा, केमिस्ट्री भी रहेगा और मैथ्स भी रहेगा। एमसीक्यू कहेंगे सर कहाँ से लगाएँ, गूगल पे दो तीन वेबसाइट है। सिंपली आप क्या करेंगे, जैसे मान लो केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन ही हुआ तो उसको सर्च कर लो, chemical reaction and chemical reaction and its equation MCQ, और गूगल पे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद दो तीन वेबसाइट आएगा, आप दो दो या तीन जो भी वेबसाइट है सबको सोल्व कर लो, सबको सोल्व कर लो। अगर मान लो कि आप पर चैप्टर अगर मतलब हर चैप्टर के हिसाब से अगर दो सौ ढाई सौ एम सी क्यू लगा दे रहे हो, इसका मतलब है कि आपने तैयारी आपका हो चुका है, आप, आप ऑलमोस्ट पीक पे है, तैयारी आपका अच्छा है। तो अभी के टाइम में सबसे ज़्यादा फोकस करना है एमसीक्यू पे। साथ ही आप बोलेंगे सर थोड़ा सा मैनेज टाइम मैनेज नहीं हो पा रहा है, बड़ा सिंपल है। देखिए टाइम तो इतना मिलता है कि आप आराम से Jamia के पेपर में क्वालिफाई कर सकते हैं। इतना टाइम थ्री आवर का पेपर होता है, दैट कुड बी सफिशिएंट होता है, तो आराम से उतना में क्वालिफाई कर सकते हैं। तो ऐसे में ये कि टाइम को मैनेजमेंट करने के लिए आप सबसे पहले एक प्लानिंग बना लीजिए दिन का, और उसमें ये बांट लीजिए कि हाँ भाई फिजिक्स इस टाइम देखना है, केमिस्ट्री इस टाइम देखना है और मैथ्स इस टाइम देखना है, ऐसा ही हो पाएगा। बाकी याद करने वाले जो चीज़ें हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें आपको रटना भी पड़ेगा, याद भी करना पड़ेगा, उसके लिए आपको मॉर्निंग का टाइम प्रीफर करिए, ज़्यादा बेटर है, क्योंकि उस टाइम जो है एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट होता है, पॉजिटिव वाइब होते हैं, वाइब्स होते हैं, उस टाइम जो है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। लाइक मॉर्निंग का जो टाइमिंग होता है बहुत अच्छा होता है, इस टाइम आप पढ़ाई को यूज़ कर सकते हैं अच्छे से। तो उस टाइम जो है बेसिकली आपको अच्छे से रिवाइज करना है। और इसके अलावा सबसे ज़्यादा आज के टाइम में मतलब एक तो साइड से आपको रिवीजन भी करना है, मतलब रिवीजन नहीं करेंगे तो सिलेक्शन मुश्किल हो जाए, याद रखिएगा। मान लीजिए आपको एमसी को लगा नहीं आया तो आपको उसको रिवीजन करें दोबारा, तो मतलब इंपॉर्टेंट ये कि रिवीजन करना है, question paper को देखते रहना है, पहला रिवीजन हो गया, दूसरा आपका question paper को देखते रहना है, तीसरा आपको याद भी करना, ये नहीं कि बस ऐसे ही फार्मूला ऐसे ही देख ली, नहीं, याद भी रखना है आपको। ये उसके लिए आप मॉर्निंग में जैसे मैंने कहा कि आपको रटिए, उसको याद करिए। इसके अलावा ये कि सबसे ज़्यादा आपको एमसीक्यू एकदम से दबा के सोल्व करना है उसको। ऑलरेडी वेबसाइट पे बहुत सारे ऐसे वेबसाइट है, गूगल पे जाएंगे तो मिल जाएंगे। और अगर आपके पास गाइड है तो गाइड को भी एमसीक्यू लगा लीजिए, लेकिन याद रखिए कि कुछ कुछ चीज़ें ऐसे जो सेलेक्टिव चीज़ें हैं, लेकिन ये तब समझ में आएगा जब आप क्वेश्चन बार बार देखेंगे। तो कुछ चीज़ें ऐसे जो हर दिन करना है, जैसे कि question paper हर दिन देखना है, एमसीक्यू हर दिन लगाना है, रिवीजन हर दिन करना है, और बाकी डिसिप्लिन तो मेंटेन ही रखना है, क्योंकि अब ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं है। इस ट्वेंटी डेज़ में ही आपका नेक्स्ट थ्री ईयर डिसाइड होने वाला है। तो ऐसे में बेहतर है, ज़रूरी है कि अगर आप Jamia का सपना देख रहे हैं जाने के लिए, तो ज़रूरी है कि थ्री ईयर के लिए जो ट्वेंटी डेज़ का अभी जो टाइम मिल रहा है, इसमें कम से कम सात से आठ घंटा या छः से सात घंटा यूज़ करिए, पढ़िए और प्रैक्टिस करिए, रिविजन करिए। यही होगा मेरा मूल मंत्र। बाकी यही कहूँगा, आने वाले जो भी अपडेट आता है उसको लेकर अपडेटेड आने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, और सिलेबस और question paper के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram का लिंक है, वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। Thank you.